रूसी से ना दक्षन यूकरेन में अपनी पकड मजबूत करती जा रही है इसे यूकरेन का ब्लैक सी से संपर कर जाने का खत्रा पैदा हो गया है बंबारी बढ़ने से मानवे संकट और गहरा गया है युकरेन के राष्टपती जलिंस्की ने रूष्ट के राष्टपती व्लादीमिर पुतिन से आमने सामने की बात करने को कहा है उन्होंने कहा कि युद्ध समाप्त करने का ये एकमात रुपाए है राष्टपती जिलिंस्की ने पश्चिमी देशों से भी अनुरोध किया है कि रूसी हमले का मुकाबला करने के लिए उन्हें विमान उपलब्द कराये जाएं उन्होंने नेटो से भी आग्रह किया है कि उक्रेण के उपर विमान पति बंधित शेत्र घोशित किया जाए इस बीच उक्रेण के विदेश मंत्री दिमित्रो कुलेबा ने आरोप लगाया कि रूसी सेना ने जापो रिजीजिया परमानु सेंत्र को घेर लिया है और गोला ब बदलाब नहीं हुआ है यूक्रेण के अधिकारियों ने कहा कि परमानु सेंत्र सुरक्षित है और इसे कोई नुक्सान नहीं पहुंचा है अंतराष्टिय परमानु उर्जा एजेंसी ने एक ट्वीट में बताया कि वह इस सैंत्र की स्तिति को लेकर यूक्रेण के अधिक पाने संचालित की हैं और इनसे 1428 भारतियों को लाया गया है। इनसे नौटन सत्तर कुंटल राहत सामगरी भी पहुँचाई गई है। युक्रेन में रह रहे हैं 36 गड़ के 30 विद्यार्थियों की कल वापसी हुई। इन्हीं में से एक छात्र आर्यन से ने बताया कि युद बताना चाहूंगा कि हमारी सारी विमाने रद्ध कर दी गई थी हमारे रहने वाले स्थान से क्योंकि एयर बेस बंद कर दिया गया था फिर हम ट्रेन मार्ग से हमाले ट्रेन की विवस्था की गई हमारी उनिवर्स्टी के द्वारा भारतियों के लिए खास कर और हमें उस ट यहां पर भारत सरकार की खासी बात यह हम ध्यान देना चाहिए कि भारत की जो आज थिती बन गई है विश्व में खास का रूश का जो उनकी मित्रता है उससे कारण जो ट्रेन में अन्य रूसी भाई बंदू थे उन्होंने हमारी बहुत सहायता करी हमें कुछ खाने की विद्यार्थियों की वापसी के समन्वेक गणिश मिश्रा ने बताया कि छेत्यसगर के विद्यार्थियों की वापसी का सलसिला जारी है